Good morning students. How are you? I hope all of you fine. Today your English class. So we learn grammar. Okay. Enjoying grammar. और उसका हम पढ़ रहे हैं सेकंड पार्ट जो कि हम कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन के बारे में बात कर रहे थे। ओके मैंने आपको बताया था कि कॉमन नाउन क्या होता है और प्रॉपर नाउन क्या होता है। ओके इसी अनुसार से पेज नंबर सेकंड को आज डिस्कस करेंगे अपन कि names of the months of the year and the day of the week और ऑल्सो प्रॉपर नाउन जो महीनों के नाम हैं और जो दिनों में, सप्ताह में जो दिन है, उनके नाम भी प्रॉपर नाउन्स में आता है। मैंने आपको समझाया था कि कॉमन नाउन वो होती है जैसे हम जिनमें चीज़ों के पर्टिकुलर नेम्स नहीं होते और प्रॉपर नाउन वो होती है जिसमें पर्टिकुलर चीज़ों के नाम होते हैं। ओके वो चीज़ें हो, शहर हो आ, कोई व्यक्ति हो, ओके या महीने हो, दिन हो, इन सब के पर्टिकुलर नाम को भी हम प्रॉपर नाउन में रखते हैं। ओके सो जैसे for example March, December month name, okay, Tuesday and Sunday are week days name, okay, सप्ताह के ये दिनों के नाम हैं। जैसे आ, इनकी डेफिनेशन क्या बनती है कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन की? A common noun is a name for a person, a place, an animal और ए थिंग। कॉमन नाउन वो होती है जिसमें आ, किसी व्यक्ति को, स्थान को या जानवर या थिंग्स को कहते हैं। ओके, उनके नाम को कॉमन नाउन कहते हैं। और a proper noun is a special name for a person, a place, an animal और ए थिंग। और प्रॉपर नाउन जिसमें किसी व्यक्ति का, किसी स्थान का, किसी जानवर का और वस्तु का स्पेशल नाम होता है। कॉमन नाउन तो वो होती है कि इन सब चीज़ों के नामों को हम कॉमन नाउन कहते हैं। ओके, जैसे हमने पर्सन ना बोल के पीपल बोल दिया तो भी कॉमन हो गया, प्लेस ना बोल के वो सिटी बोल दिया तो भी कॉमन हो गया। ओके, लेकिन प्रॉपर नाउन जैसे हम पर्टिकुलर किसी का नाम ले रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया था किसी का नाम हो गया राहुल या किसी स्थान का नाम हो गया, मैंने कहा कि मैं जयपुर जाके आई हूँ तो जयपुर। ओके, तो ये इस तरह से पर्टिकुलर जब हम किसी चीज़ का नाम लेते हैं तो वो होती है प्रॉपर नाउन। अब नीचे एक एक्सरसाइज दी गई है जिसमें कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन दी गई है। तो कॉमन नाउन के के नेम दिए गए हैं और प्रॉपर नाउन में आपको उनके स्पेशल नाम लिखना है। तो एक साइड तो मैंने आपके लिख दिए हैं, एक साइड के आप लिखेंगे। ओके, इसी अनुसार से जैसे कॉमन नाउन में लिखा हुआ है चॉकलेट। अब चॉकलेट तो कोई से भी हो सकते हैं, ओके। प्रॉपर नाउन में हमें क्या करना है, उनके पर्टिकुलर नाम लिखने हैं। तो यहाँ फॉर एग्जांपल दे रखा है अमूल और सेकंड नंबर पे किटकैट। इसी तरह से नीचे सोप, सोप कौन से भी हो सकते हैं, पर्टिकुलर नाम देना है तो मैंने यहाँ पे दिया है लक्स, और इसके अलावा बी नंबर का आप अपने मनपसंद का जो भी सोप है वो लिख दीजिए। स्कूल मैंने लिखा है अपना करनी इंटरनेशनल स्कूल मंदसौर, आप किसी और अदर स्कूल का नाम भी इसमें ऐड कर सकते हैं। सिटी मैंने लिखी है मंदसौर, आप अदर सिटी को भी ऐड कर सकते हैं। मंथ मैंने लिखा है अभी करंट मंथ नवंबर, आप इसके बाद का मंथ भी लिख सकते हैं दिसंबर, ओके। उसके बाद हम आ जाते हैं एक्सरसाइज नंबर टू पे। एक्सरसाइज नंबर टू पे आपको क्या करना है, underline the common noun and circle the proper nouns. Underline तो आपको करना है उन चीज़ों को जो कि कॉमन नाउन है, और सर्कल उनको करना है जो प्रॉपर जिनके नाम दिए गए हैं, ओके। जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल सेट किया है आपके लिए कि I live in Delhi, तो दिल्ली क्या हुई, proper noun. It is the capital of India. तो कैपिटल मतलब राजधानी किसकी, भारत की। तो कैपिटल को आप क्या करेंगे, अंडरलाइन कर लेंगे, और इंडिया को वापस से क्या करेंगे, सर्कल कर लेंगे, okay. The river Yamuna flows through, Yamuna को आप क्या करेंगे, सर्कल कर लेंगे, और रिवर को क्या करेंगे, अंडरलाइन कर लेंगे। फिर दिल्ली, वो कहाँ बहती है, दिल्ली में, तो दिल्ली को आप वापस से सर्कल कर लेंगे। There are many important buildings in the city. अब बिल्डिंग्स और सिटी इनको आप क्या कर लेंगे, अंडरलाइन कर लेंगे। इस तरह से कुछ चीज़ें दी गई हैं जिनको आप क्या करेंगे, अंडरलाइन करना है और सर्कल लगाना है। तो आपको जहाँ पता पड़े कि ये पर्टिकुलर किसी का नाम दिया गया है तो उसे तो आप सर्कल कर लेंगे, और जहाँ आपको ये लगे कि हाँ ये सिर्फ एक प्रकार दिया गया है आपको यूज़ करने के लिए, तो वो आप क्या कर लेंगे, अंडरलाइन करेंगे। ओके चिल्ड्रन, सो ये एक्सरसाइज। उसके बाद नीचे जो दी है circle the proper nouns in the in this box, उन्हें भी आपको क्या करना है, प्रॉपर नाउन को सर्कल करना है। तो जो जो प्रॉपर नाउन है इसमें उन्हें आप सर्कल करेंगे, ठीक है। तो ये आप करके मुझे पर्सनल भेजेंगे। Okay children, thank you so much, have a nice day.